केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज एक बजट पेश करने जा रही हैं और ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि ये बजट एक बड़े आकार का होगा जो सभी के लिए कुछ ना कुछ लाएगा। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Anil Rajbhar हमारे साथ मौजूद हैं। आज के बजट से सर सभी लोगों को बहुत उम्मीदें हैं, आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, मैं समझता हूं कि वर्तमान परिवेश को आप अगर समझें तो आज भारत ग्लोबल मनी निवेश का सबसे बड़ा देश है। आज ग्लोबल मनी जितना भारत के अंदर आ रही है उतना दुनिया के किसी देश के अंदर नहीं जा रही है। हम एक विकासशील देश हैं। मैं विकसित जो देश है मैं उनकी भी बात कर रहा हूं। तो भारत की जो विकास दर है आज इतना तेजी से आगे बढ़ रही है। जो बजट आने वाला है निश्चित तौर पर भारत को आत्मनिर्भर बनाने का जो मोदी जी का संकल्प है उस संकल्प को पूरा करता हुआ दिखेगा। गरीब कल्याण हमेशा से मोदी जी की सरकार की प्राथमिकता रही है। निश्चित तौर पर इस बार के भी बजट में आपको गरीब कल्याण से संबंधित जितनी योजनाएं संचालित हैं उसको और बल मिलेगा। युवा, महिलाएं, किसान बहुत उम्मीद लगाए हैं, उनके उम्मीदों का को पूरा करने वाला ये बजट होगा।
विपक्ष कह रहा है किसानों को एमएसपी मिलनी चाहिए, फसल पर जो एमएसपी है उसको बढ़ाया जाना चाहिए, अग्निवीर योजना को बंद किया जाना चाहिए, स्वास्थ्य सेवाओं में जो है एक बड़ा बजट होना चाहिए। तो आप कैसे देखते हैं? अभी तो बजट आया भी नहीं, लेकिन विपक्ष इस तरीके से हमलावर है।
नहीं, छियासठ साल देश को चलाया, देश की स्वास्थ्य की सेवाओं को कैसा बंटाधार कर दिया, रसातल में कौन मिला दिया। आपने तो कभी सोचा भी नहीं होगा कि भारत जैसे देश में, विकासशील देश में आयुष्मान योजना जैसी कोई योजना आ सकती है। आपके तो सोचने से भी परे की चीज़ है। और किसानों को आपने कितना एमएसपी दिया? आपकी सरकारें रहीं तो धान का क्या मूल्य था, गेहूं का क्या मूल्य था, किसानों को आपने कितना राहत दिया, और आज हम कहाँ खड़े हैं। तो विपक्ष को क्या है कि आप चाहे कितनों बढ़िया काम कर दें, कितनों बड़ा काम कर दें, उनको तो विरोध के लिए विरोध करना है। तो आप उनका विरोध सुनने के लिए तैयार रहें। बाकी पूरी जनता इंतजार कर रही है, ग्यारह बजे बजट आने वाला है। भारत और भारतीयों की उम्मीदों को पूरा करने वाला बजट आ रहा है।
Akhilesh Yadav ने तस्वीर डाली ओम प्रकाश राजभर की, वो वाराणसी में सीएम की मीटिंग में शामिल नहीं हुए लेकिन केशव प्रसाद मौर्य से मिलने पहुंच गए। भाजपा में इस समय गुटबाजी चल रही है, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कल माननीय मुख्यमंत्री जी ने आजमगढ़ मंडल की समीक्षा की है, बनारस मंडल की समीक्षा की है। बहुत से लोग थे लेकिन दो तीन लोग एब्सेंट हैं, कहीं किसी को काम है। जैसे बनारस के हमारे प्रभारी मंत्री जयवीर जी हैं, उनको भी कल आना था लेकिन उन्होंने आँख का ऑपरेशन कराया तो ये कराया हुआ है, तो उनको डॉक्टर ने इजाज़त नहीं दी। किसी को और कहीं कुछ काम हो सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है।
गुटबाजी की बात Akhilesh Yadav कह रहे हैं, इस पर कुछ कहना आप चाहेंगे?
अब गुटबाजी की बात अखिलेश जी से मैं कहना चाहता हूं कि अपनी पार्टी के अंदर देखें, आ दूसरे के घर में झांकने वाले को अच्छा समाज नहीं कहता। अपना परिवार देखें, अपने अपना संगठन देखें।
चर्चा चल रही है कि करहल से तेज प्रताप यादव को चुनाव लड़ा सकते हैं एक बार फिर से अपने ही परिवार के किसी को, तो आपको लगता है पिछले लोकसभा चुनाव में भी पांच लोगों को इन्होंने टिकट दी थी?
हाँ बिल्कुल भाई, परिवारवाद की पराकाष्ठा है Samajwadi Party और उसकी पुनरावृत्ति होनी ही है, तो यही इनका समाजवाद है।
आपको लगता है चुनाव में दस की दस सीटों पर कमल खिलेगा या चुनौती देखते हैं कहीं?
दस की दस सीटें जीतेंगे। कई लोगों ने हमसे पूछा, मैं गया मझवा, कि कैसे जीतेंगे, तो मैंने कहा जैसे रामपुर जीता, जैसे आजमगढ़ बाई इलेक्शन जीता, वैसे जीतेंगे।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Anil Rajbhar हमारे साथ मौजूद थे। साफ तौर पर इनका कहना यह है कि आज का जो सातवां बजट पेश हो रहा है उसमें सभी वर्गों के लिए एक खुशी का पिटारा होगा। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट पंकज निगम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.